पुलिस की कस्टडी में मौजूद एक लड़का लगभग छप्पन घंटे से बंद था एक सलाखों के पीछे एक कमरे के अंदर। काफ़ी देर हो जाती है और रात के लगभग तीन या चार बजे के आसपास का वक्त रहा होगा। उस वक्त उस लड़के को देखा जाता है तो एक संतरी जाकर उसके पास जाता है, उसके हाथ के नब्ज़ को टटोलने की कोशिश करता है और कहता है कि साहब अब ये नहीं रहा। इतना कहना था कि पूरी कोतवाली में हड़कंप मच जाता है। जितने भी सिपाही, जितने भी दरोगा, जितने भी लोग उस कोतवाली से जुड़े हुए हैं, हर किसी की सांसें अटकने लगती हैं। बात जब उच्च अधिकारियों तक पहुंचती है तो उच्च अधिकारियों ने इस मामले में बजाय सावधानी बरतने के, बजाय इसमें सही काम करने के, उन्होंने इतनी बड़ी लापरवाही की कि आज उनके विरुद्ध गंभीर धाराओं में न केवल मुकदमा दर्ज है, बल्कि पुलिस उन्हें गिरफ्तार करने के लिए लगातार दबिशें दे रही है। वही पुलिस वाले जो दूसरों के मुकदमे लिखते थे, दूसरों को इंसाफ दिलाया करते थे, आज वो खुद मुलजिम हैं, कातिल की नज़रों से उन्हें देखा जा रहा है। ये कहानी वाकई अपने आप में बड़ी दिलचस्प है। इसको जानने के बाद आपको भी लगेगा कि भारतीय संविधान में जो लिखा है, चाहे वो कितना ही बड़ा आदमी क्यों ना हो, चाहे वो कितना ही छोटा क्यों ना हो, सभी को समान अधिकार जो दिए गए हैं। संविधान ना होता तो शायद किसी गरीब को इंसाफ ना मिलता। आज की कहानी एक गरीब को इंसाफ दिलाने वाली कहानी है। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, मैं उस्मान सैफ़ी। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये सच्ची घटना है उत्तर प्रदेश का एक ज़िला है बुलंदशहर, और इसी बुलंदशहर ज़िले का एक थाना लगता है खुर्जा थाना। खुर्जा थाना क्षेत्र का एक गांव लगता है शहजादपुर कनैनी। दरअसल यहाँ का एक लड़का जिसकी उम्र लगभग 25 साल के आसपास है, उस लड़के को अपने ही गांव की एक लड़की से प्यार हो जाता है। प्यार भी कुछ इस कदर कि वो उसकी हर छोटी बड़ी ज़रूरतों का ख्याल रखता था, उसके बिना जीने की कल्पना भी नहीं कर सकता था। बात कुछ ऐसी थी कि लड़की की अब बस दो दिन के बाद बारात आने वाली है। लड़की अपने प्रेमी से कहती है कि मैं तुम्हारे बिना रह नहीं पाऊंगी, मुझे किसी और की ज़िंदगी में जाना ही नहीं है, तुमसे प्यार करती हूँ, तुम्हारे साथ ही पूरी ज़िंदगी बितानी है। यानी कि दो दिन बाद बारात आ रही है। लड़का उस घर के अंदर परिवार के सदस्य की तरह घर में आता है, जाता है, घर की हर छोटी बड़ी ज़रूरतों का ख्याल भी रखता था। और वो लड़की और लड़का एक दूसरे को प्यार करते थे, लेकिन घर वाले इस रिश्ते से, इस बात से पूरी तरह से अनजान थे। और लड़के ने एक ऐसा फैसला लिया जो शायद उसको नहीं लेना चाहिए था, शायद उसको घर वालों से बातचीत करनी चाहिए थी। यही कारण था कि 5 दिसंबर 2020 को वो लड़का गुपचुप तरीके से उस लड़की के साथ गायब हो जाता है। वो लड़का गायब हो जाता है और गायब होने के बाद उसी के परिवार का एक सदस्य जिसका नाम मुकेश है, मुकेश खुर्जा कोतवाली में जाता है और जाकर एक थाने में तहरीर देता है। कहता है, साहब मेरे परिवार की एक लड़की है जो अचानक से गायब हो गई है और उसको गायब करने वाला कोई और नहीं, सोनू उर्फ सोमदत्त है, जल्दी से उसे पकड़ लीजिए क्योंकि दो दिन के बाद घर में बारात जो आने वाली है। बारात की सारी तैयारी हो चुकी थी, मंडप सज सज चुका है, लड़की के हाथों में मेहंदी लग चुकी थी, सगाई हो चुकी थी, दहेज का सारा सामान कर लिया था, कार्ड बट चुके थे। ऐसा कौन सा काम था जो नहीं हुआ था? और शादी से दो दिन पहले जब लड़की अचानक से गायब हो जाती है तो बात किसी भी परिवार की प्रतिष्ठा का जो सवाल था, इज्जत की बात थी। अब वो करें तो क्या करें, किसी से कहें तो क्या कहें। पुलिस वाले भी इस मामले को गंभीरता से लेते हैं और साथ ही उस लड़के को तलाश करने के लिए, उस लड़की को तलाश करने के लिए जो सोनू उर्फ सोमदत्त है, उसके भाई सुनील को हिरासत में ले लिया जाता है। और उसको हिरासत में लेने का कारण यही था कि ताकि पता चल सके कि आखिरकार सोनू है तो कहाँ है। पुलिस ने सीडीआर की मदद से और परिवार की मदद से और जो भी इसके रिश्तेदार थे उनकी मदद से, जहाँ जहाँ उसका उठना था, जहाँ जहाँ उसका बैठना था, उनकी मदद से आखिरकार उस लड़के को तलाश ही लिया। और जब लड़के को तलाश लेते हैं तो लड़का 9 दिसंबर 2020 का ये वाक़या है, वो लड़का है मिलता है बागपत का एक गांव लगता है नवादा। दरअसल नवादे में लड़की भी मिल जाती है और नवादे में लड़का भी मिल जाता है। पुलिस के साथ उस सोनू उर्फ सोमदत्त का सगा भाई, बड़ा भाई सोनू सुनील भी साथ था। पुलिस सुनील को तो वहाँ छोड़ देती है और लड़के और लड़की को लेकर बागपत से सीधा पहुँच जाती है ज़िला बुलंदशहर की खुर्जा कोतवाली में और उस लड़के को कोतवाली के अंदर हवालात में बंद कर देती है। लड़का हवालात में रहता है। गांव में एक तरह से शोर मच जाता है क्योंकि दोनों की, लड़की की जाति अलग थी, लड़के की जाति अलग थी। लड़का थोड़ा सा कमज़ोर से घर से भी था और लड़की थोड़ी अच्छे घर से भी बिलोंग करती थी। पूरे गांव में मैसेज फैल जाता है कि अगर ये पुलिस इनको छोड़ देगी तो हम नहीं छोड़ने वाले हैं। और यही बात थी, यही रीज़न था कि लड़के के अंदर कुछ डर बैठ जाता है और वो बुरी तरह से कांपने लगता है। लेकिन पुलिस ने जो अपना काम ईमानदारी से करना था, शायद पुलिस अपना काम ईमानदारी से करना भूल जाती है। हालांकि उन्होंने लड़की के एक सौ चौंसठ के बयान भी कराए, लड़की का मेडिकल परीक्षण भी कराया, ये सारे काम जो थे वो होते रहे, लेकिन लड़के को जेल भेजने की बात थी, पुलिस ने लड़के को जेल नहीं भेजा और पुलिस लग जाती है सेटिंग करने में। सेटिंग भी ऐसी कि अब उसकी बोली लगने लगती है कि हम उसको छोड़ेंगे तो उसके बदले में कुछ ना कुछ पैसा लिया जाएगा। मेरी जब पुलिस डिपार्टमेंट के कुछ लोगों से बातचीत चल रही थी, जो इस घटना से जुड़े डायरेक्ट इनडायरेक्ट लोगों से बातचीत चल रही थी, तो वो बताते हैं कि ग्यारह ग्यारह दिसंबर की रात का ये वाक़या है, जब इंस्पेक्टर कहता है कि क्या करना है, इसको छोड़ना है कि रखना है, क्या करना है, तो पुलिस वाला कहता है कि साहब एक रात और रोक लीजिए इसको, सिर्फ एक रात।
जैसे ही दिन निकलेगा आपके पास मोटी रकम आ जाएगी। ऐसा पुलिस वाले ही बताते हैं, पुलिस डिपार्टमेंट के लोग बताते हैं। इंस्पेक्टर के मन में लालच घुस जाता है और इंस्पेक्टर कोई और नहीं, उस टाइम जो इंस्पेक्टर थे मिथिलेश कुमार उपाध्याय, जो फिलहाल हापुड़ में उनकी पोस्टिंग है, पुलिस ने उन्हें लाइन हाजिर भी कर दिया है। तो मिथिलेश कुमार के दिमाग में लालच घुस जाता है और वो लालची के वजह से ही उस रात के गुजरने का इंतज़ार कर रहे थे। मगर रात के ढाई तीन बजे के आसपास इसमें एक जो संतरी की ड्यूटी थी, संतरी की ड्यूटी होती है कि वो ना केवल कोतवाली को देखे बल्कि कोतवाली के बैरक के अंदर या फिर जिस हवालात जो बनाई गई होती हैं उसके अंदर जो भी बंद हैं वो ठीक हैं कि नहीं हैं, रात में बार बार वो डंडे से उसको जगाने की कोशिश करते हैं। जब वो हाँ या ना का जवाब देता है तो फिर संतरी बेफिक्र हो जाता है। ऐसे ही चल रहा था, डंडा बजाता था, बाहर आ जाया करता था और जब रात के ढाई या तीन बजते हैं तब जाकर वो देखता है तो कोई हलचल नहीं होती। बार बार उसको आवाज़ दी जाती है, सोनू सोनू सोनू। सोनू को आवाज़ लग रही थी, सोनू गहरी निंद्रा में सो चुका था और ऐसी निंद्रा कि शायद वो कभी जाग नहीं सकता था। बैरक का दरवाज़ा खोला जाता है, यानी कि हवालात का दरवाज़ा खोला जाता है। दरवाज़ा खोलने के बाद सीधा वो संतरी जाता है और उसकी हाथ की नब्ज़ जब देखता है तो नब्ज़ ख़त्म हो चुकी थी, जवाब दे चुकी थी। ऐसा पुलिस के लोग कहते हैं, जो मैं बात आपको बता रहा हूँ। तुरंत ही आनन फानन ही ये बात उच्च अधिकारी यानी कि इंस्पेक्टर के पास पहुंचती है, एसएसआई के पास पास पहुंचती है और जो इस इलाके की संबंधित चौकी है खुर्जा जंक्शन, वहां तक बात पहुंचती है। सब लोगों में हड़कंप मच जाता है कि जो लड़का पिछले छप्पन घंटे से हवालात के अंदर बंद था अब वो मर चुका है। पुलिस वाले करें तो क्या करें, बड़े बड़े ऑफिसर की भी बुद्धि जो थी वो कुंद हो चुकी थी, जाम हो चुकी थी। वो फैसला लेने पर कि लें क्या फैसला, क्या ना करें, वो समझ नहीं पा रहे थे। दिन निकलने का इंतज़ार किए बिना ही उन्होंने शहजादपुर कनैनी में उन लड़के के परिवार वालों को दबाव में लेते हुए और सीधा उस अपनी डेड लड़के की डेड बॉडी को लेकर पहुंच जाते हैं शहजादपुर कनैनी। और जो एक हिंदू रीति रिवाज के हिसाब से किसी भी व्यक्ति का अंतिम संस्कार होता है तो उसे बाकायदा अर्थी पर बिठा कर लिटा कर लेके जाया जाता है। और अर्थी पर लिटा के लिटाने की भी और बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ होती हैं, तमाम तरह की उस पर सामग्री भी डाली जाती हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। मगर वो सीधा जाता है, ना माँ बाप के पास जाता है, ना परिवार के लोगों के पास जाता है। कोतवाली से निकलते ही पहुंच जाता है शहजादपुर कनैनी के शमशान घाट पर, जहां पर उसका अंतिम संस्कार किया गया था। पहले से ही कुछ दबंग लोगों ने, पहले से ही गांव के जिम्मेदार लोगों ने उसकी अर्थी बनाई हुई थी और अर्थी भी ऐसी चलती फिरती बनाई हुई थी। और उसके बाद पुलिस की मौजूदगी में पुलिस खुद अपने हाथों से परिवार को साथ लेकर, दबाव में लेकर उसका अंतिम संस्कार करा देती है।
पुलिस ने अब एक नहीं कई गलतियां कर चुकी थी। लड़का और लड़की दोनों बालिग थे। अगर बालिग थे तो शायद उनको भारतीय संविधान के हिसाब से साथ रहने की पूरी आज़ादी थी, लेकिन पुलिस ने उन दोनों की मर्जी को जानने की कोशिश ही नहीं की। उन्होंने देखा कि एक लड़का जो कमज़ोर घर से है और लड़की एक दबंग घर से है, इसलिए उन्होंने दबंग लोगों का साथ देने की कोशिश की। साथ ही बताया ये भी जाता है कि पैसे भी कुछ मोटे ही पहुंच रहे थे, इसलिए पुलिस अपना काम ईमानदारी से नहीं कर रही थी। कहते हैं कि मुंह खाए और आंख शर्माए, ऐसे ही आंख शर्मा रही थी, मुंह ने खा चुका था। उधर डेड बॉडी जल जाती है, परिवार वालों की भी स्थिति बिल्कुल ठीक वैसे ही हो जाती है जैसे क्या सोनू उर्फ सोमदत्त की मौत के बाद पुलिस की हालत हो गई थी, क्योंकि उनके सोचने और समझने की शक्ति जो थी वो क्षीण हो चुकी थी। वैसे ही बेट की मौत के बेटे की मौत की खबर मिलते ही परिवार के लोगों की भी दिमाग की जो शक्ति थी, ताकत थी, वो कहीं ना कहीं क्षीण हो चुकी थी। और बारह की सुबह लगभग पाँच बजे के आसपास शहजादपुर कनैनी में सोनू उर्फ सोमदत्त का चैप्टर हमेशा हमेशा के लिए पुलिस मान रही थी कि ख़त्म हो चुका है, लेकिन ये चैप्टर ख़त्म नहीं होता, बल्कि चैप्टर की शुरुआत अब यहाँ से होती है। परिवार के लोग तेरह दिसंबर को सीधा पहुँच जाते हैं एसएसपी बुलंदशहर के पास और एसएसपी से जाकर कहते हैं कि साहब, हमारे बेटे की पुलिस ने रात पीट पीट कर हत्या कर दी है। एसएसपी इस मामले को बहुत गंभीरता से नहीं लेते और कहते हैं कि ठीक है, देख लेंगे, जांच कराएंगे, इस जो भी कदम होगा उठाएंगे। पुलिस जैसा अपने पुलिस वालों की बात की, क्योंकि बात पुलिस की बात जान पर बनाई थी, इस मामले को गंभीरता से नहीं लिया जाता। इसके बाद परिवार के लोग मरता क्या नहीं करता, कोर्ट की शरण में जाता है, निचली अदालत में जाकर एक सौ छप्पन तीन में एक वाद दायर करने की कोशिश करते हैं, लेकिन एसीजेएम इस एक सौ छप्पन तीन को भी खारिज कर देते हैं। और ये खारिज इसलिए होती है, शायद ऐसा बताया जाता है सूत्रों के हवाले से, ये कहा जा रहा है कि पुलिस कहीं ना कहीं कोर्ट ने भी दबाव में आकर ये काम कर दिया था, क्योंकि बात पुलिस और कोर्ट का आपस में एक दूसरे से लिंकअप होता है, एक दूसरे की वो ज़रूरतें होते हैं। फिर मामला ये ठंडे बस्ते में चला जाता है। हल्की फुल्की अखबारों में खबर छपती है कि एक लड़के की कस्टडी में मौत हो जाती है, सोशल मीडिया पर खबर आने लगती है, पुलिस को थोड़ा बहुत घेरा जाता है। फिर मीडिया बंधुओं के साथ भी वैसा ही होता है जैसा अक्सर मामलों में हो जाता है कि भाई हो तुम अपने ये वो, दो चार दिन खबर चली और चलने के बाद मामला कहीं ना कहीं पूरी तरह से ठंडे बस्ते में चला जाता है। लेकिन माँ, जो इस कहानी में किरदार है माँ, माँ कभी ठंडी नहीं बैठ सकती। उसका जो बेटा गया था, उसके जो लाल उसके गोद में जो उसने कई साल तक पाला है, पेट में नौ महीने तक रखा है, आखिरकार वो अपने बेटे को कैसे भूल सकती थी। माँ ने एक वकील का सहारा लिया, भानु प्रकाश एडवोकेट का, और सही सीधा उन्होंने हाई कोर्ट की शरण लेती हैं। शरण लेने के बाद वहाँ से एक आदेश होता है कि इस मामले की जांच करिए, और जांच दी जाती है ए सी जी एम फर्स्ट को, जो बुलंदशहर के हैं। और वो जब इसकी जांच करते हैं तो पाया जाता है कि पुलिस कस्टडी में इस लड़के की मौत हुई है। एक वीडियो जो 36 सेकंड का है बहुत तेज़ी से वायरल होता है और वो वीडियो कभी और का नहीं है, वो वीडियो है अंतिम संस्कार के दौरान का। एक व्यक्ति जो वीडियो बनाता हुआ सीधा लेके जाता है इधर उधर और जाकर देखता है तो जो लड़का है उसकी हालत कुछ टेढ़ी मेढ़ी हालत में पड़ा हुआ है, एक ऐसे ही लावारिस जैसी स्थिति में, पास में ही चिता है, आसपास पुलिस घूमती हुई दिखाई दे रही है, आसपास गांव के दबंग जिम्मेदार लोग भी दिखाई दे रहे हैं, जिनको देखकर लगता है कि शायद सब कुछ प्लानिंग के साथ हुआ था और उस लड़के की चिता में बहुत जल्दी ही आनन फानन आग लगा दी गई। मीडिया हालांकि पहुंचती है तब तक वहां लाश की राख बन चुकी थी। मामला कोर्ट में पहुंच जाता है, हाई कोर्ट में एसीजीएम फर्स्ट जब इसकी जांच करते हैं तो पुलिस कस्टडी में मौत की बात सामने आती है और उसके बाद फिर ये मामला कहीं ना कहीं फिर ठंडे बस्ते में चला जाता है। हालांकि खुर्जा एसडीएम लवी त्रिपाठी भी इस मामले में जांच करती हैं, लेकिन कहते हैं कि वो भी जांच में लीपापोती करके कहीं ना कहीं पुलिस वालों को बचाने में ही लगी हुई थी। मगर होनी को या कहते हैं कि जो ऊपर वाला लिख देता है अपनी कलम से उसे कोई मिटा नहीं सकता, क्योंकि लिखा कुछ और ही था। अब ये मामला जब कोर्ट में जाता है, एक बार फिर हाई कोर्ट इस मामले को बड़ी गंभीरता से लेता है और हाई कोर्ट गंभीरता से लेते हुए अतिरिक्त मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश सरकार को व्यक्तिगत रूप से तलब करता है और कहता है कि आइए कोर्ट में हाजिर होइए, इस बात का जवाब दीजिए, हम आपसे जवाब चाहते हैं कि सोनू उर्फ सोमदत्त के मामले में आपकी पुलिस क्या कार्रवाई कर रही है। उसके बाद कहीं ना कहीं पुलिस की नींद टूटती है जब लगता है कि बड़े-बड़े अधिकारी इस मामले में उत्तर प्रदेश के जो शीर्ष लेवल पे बैठे हुए अधिकारी हैं उनकी गर्दन भी कहीं ना कहीं फंसने वाली है, वो भी कहीं ना कहीं परेशान होने वाले हैं। तब उसके बाद 25 मार्च 2022 को एक आदेश किया जाता है और आदेश होता है मुकदमा दर्ज करने का। इस लड़के की मां यानी कि सोनू उर्फ सोमदत्त की मां सुरेश देवी फिर कोतवाली में एक एप्लीकेशन लेके पहुंचती हैं और उस एप्लीकेशन पे फिर मुकदमा लिखा जाता है। वो भी हल्की फुल्की धाराओं में नहीं था, ऐसी धाराओं में कि अच्छे अच्छे के पसीने छूट जाएं। धाराएं थीं धारा आईपीसी की 302, 201, 342, 218, 120 बी। इन धाराओं में मुकदमा दर्ज होता है। खुर्जा कोतवाली के उस टाइम के जो इंस्पेक्टर रहे थे मिथिलेश कुमार उपाध्याय, जंक्शन चौकी इंचार्ज बहादुर सिंह, जो आज भी शायद किसी न किसी चौकी के इंचार्ज हैं, एसआई राम सेवक। जब राम सेवक को पता था कि कुछ ना कुछ कांड आगे भविष्य में होने वाला है, अभी उनके कई साल बचे थे रिटायरमेंट होने में, उन्होंने सोचा कि जान बचानी है तो रिटायरमेंट लेके यहाँ से भागने में ही फ़ायदा है। उन्होंने भागने की कोशिश की। अब वो भाग पाएंगे नहीं भाग पाएंगे रिटायरमेंट के बाद, ये भी अभी भविष्य के गर्भ में छिपा हुआ है। लेकिन परिवार के 8 लोगों को नामजद करते हुए अनिल चौधरी, जगदीश चौधरी, विनीत चौधरी, मनीष उर्फ बैंगन, राजीव, सत्यप्रकाश, मुकेश, इन लोगों को भी निशाना बनाया गया और इन लोगों के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज किया गया। नहीं कि एक इंस्पेक्टर, 2 सब इंस्पेक्टर और 8 लोग परिवार के।
हाईकोर्ट से अपील करते हैं। भानु प्रकाश जो इस लड़के के, इस परिवार के एडवोकेट हैं, वो कहते हैं कि इस घटना में जो दो जीप गई थी, पुलिस वाले भी गए थे और भी कई लोग शामिल थे, इसकी जांच करिए कितने लोग इसमें शामिल हैं। उन्हें पुलिस जो कहानी बना रही है कि उसने अपने ही नेकर से, नेकर के अंदर जो नाड़ा होता है उस नाड़े से उसने अपने खुदकुशी की है, आत्महत्या की है। ये अधिकारी लोग कहते हैं कि आत्महत्या नहीं, मतलब ये एडवोकेट और परिवार के लोग कहते हैं कि आत्महत्या नहीं की है, बल्कि रातों रात इस लड़के को उस लड़की के परिवार वालों को दे दिया गया था और उन्हें मार पीट कर उसकी हत्या कर दी। तमाम तरह की अलग अलग कहानियां बन रही हैं इस घटना में। हालांकि इस मामले की जांच सीबीसीआईडी के माध्यम से भी कराने की बात की जा रही है। इस मामले की जांच क्राइम ब्रांच बुलंदशहर की टीम भी करने की बात कर रही है और इसमें खुर्जा इंस्पेक्टर जो वर्तमान में है नीरज कुमार सिंह, वो भी, और संसार सिंह डीएसपी, ये ऐसे बड़े अधिकारी इस मामले की जांच कर रहे हैं। अभी जांच में क्या होगा क्या नहीं होगा ये तो खैर भविष्य के गर्भ में छिपा हुआ है, लेकिन जितने भी इसमें आरोपी हैं उन आरोपियों का बचना इतना आसान भी नहीं है। साथ ही एक बात आपको और बताता चलूँ, किसी आम आदमी पर धारा 302 अगर लग जाए तो कहते हैं कि पुलिस उसको बहुत जल्द से जल्द गिरफ्तार करने की कोशिश करती है, लेकिन जिन दो सब इंस्पेक्टर एक इंस्पेक्टर के विरुद्ध इसमें मुकदमा दर्ज किया गया है उसमें अभी तक किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई है, क्योंकि पुलिस ही गिरफ्तार करने वाली है और पुलिस वालों की ही अगर गिरफ्तारी होगी तो ये कैसे मुमकिन होगा। भारतीय संविधान ने जिस तरह से सभी लोगों को एक जीने की आज़ादी दी है और जिस तरह से ये दिया है कि चाहे कोई कितने ही बड़, बड़े पद पर आसीन क्यों ना हो जाए, कानून सबके लिए बराबर है। इस घटना ने ये साबित कर दिया। अब चाहे वो मिथिलेश कुमार उपाध्याय हों या फिर बहादुर सिंह सब इंस्पेक्टर हों या फिर राम सेवक जो रिटायर्ड सब इंस्पेक्टर वो हों, अब पुलिस जांच ईमानदारी से करती है तो मरने वाले सोनू उर्फ सोमदत्त को इंसाफ मिल जाएगा, और नहीं करती है तो खैर आपको पता ही है बहुत सारे मामलों में पुलिस कैसे कैसे काम करती है। उस लड़की की बात करें तो लड़की अब अपने गांव में नहीं है, परिवार के साथ नहीं है, बल्कि रिश्तेदारों के साथ है। उसकी शादी जो होनी थी दो दिन के बाद वो नहीं हुई थी और वो कार्ड या जो भी शादी की तैयारी थी वो धरी की धरी रह जाती हैं। दोस्तों, इस कहानी को, इस किस्से को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना नहीं है, किसी का दिल दुखाना नहीं है, बल्कि आपको जागरूक करना है, आपको सचेत करना है। आप जहाँ भी रहें अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।